नमस्ते दोस्तों। दोस्तों, कई ऐसे खाद्य पदार्थ बाजार में मिलते हैं जो हम इंसानों के खाने लायक नहीं रहते, उसका उपयोग हम हमारे पशुओं पे कर सकते हैं। देखिए, हम जो पशुपालन व्यवसाय करते हैं उसके अंदर मुख्य जो काम है वो है फीड की मैनेजमेंट। हम हमारे पशुओं को जो भी फीड खिलाते हैं ना, उस फीड से ही हमारे पशु अपने शरीर की पूर्ति करते हैं, उसी से दूध बढ़ता है, फैट बढ़ता है और पशुओं की ग्रोथ होती है। आज मैं आपको एक ऐसे फूड के बारे में बताने जा रहा हूं जो दाल मिलों की वेस्टेज है। दाल मिलों में कोई काम नहीं आती। इंसानों के लिए जब दाल तैयार की जाती है तो साफ दालों को अलग कर लिया जाता है और जो दाल का भुस्सा चूरी बचती है ना, जैसे आप बाज़ार से गेहूं के चोकर लेके आते हैं वैसे ही दालों का चोकर आप लेके आया करो, वो आपके पशुओं के लिए बहुत ही अच्छा है। मैं आज आपको एक ऐसे ही चोकर के बारे में बताऊंगा। आपने उड़द के बारे में सुना है जो काला रंग का होता है, udad ki daal जो हम खाते हैं। Udad ki daal बहुत ही पौष्टिक होती है, जो हमारे पशुओं का दूध बढ़ाती है, दूध में फैट बढ़ाती है और साथ साथ हमारे पशुओं की ग्रोथ भी अच्छी हो जाती है। आप अपने पशुओं को udad ki daal खिलाइए, लेकिन udad ki daal अगर आप बाज़ार से लेके आएंगे तो आपको सौ रुपये किलो मिलेगी, दूध के भाव नहीं है और आप इतनी महंगी दालें लेके आएंगे तो फिर आपकी बात नहीं बनेगी। तो आपको क्या करना है, अपने फीड डीलर को आप बोलिए कि आपको दालों की चूरी ला के दे। मैं आपको दिखाऊंगा, आप ये देखिए मेरे जो हाथ में है ये है दालों की चूरी। दालों की चूरी आपको बाज़ार में बहुत ही सस्ते रेटों पे मिल जाएगी। अब मेरे हाथ में जो आप देख रहे हैं, मेरे पीछे जो आप देख रहे हैं, ये उड़द की चूरी है जो हम अपनी फीड में डालते हैं। इसका आपको बाज़ार में बहुत ही सस्ता रेट मिलेगा, मात्र बीस, बाईस, पच्चीस रुपये किलो आप आसानी से इसको बाज़ार से ला सकते हैं। ये आपके पशुओं का दूध बढ़ाएगी, दूध में फैट बढ़ाएगी और आपके पशुओं की ग्रोथ करेगी। आपको करना क्या है, आप जो अपने पशुओं को फीड खिला रहे हैं ना, फीड को बनाते समय एक क्विंटल फीड में आपको दस किलो उड़द की चूरी मिला देनी है। Udad की चूरी बहुत ही पौष्टिक है। देखिए, जितना भी पौष्टिक गुण होते हैं ना दालों में, वो उसमें छिलके में होते हैं, तो छिलके को हम फेंक देते हैं। जब हमारे लिए दालें तैयार होती हैं तो उनके ऊपर से छिलका उतार दिया जाता है और उस छिलके का कोई उपयोग नहीं है, लेकिन वही छिलका हमारे पशुओं की सेहत के लिए वरदान है, हमें उसका उपयोग करना है। सस्ता मिलेगा, दूध बढ़ेगा और पशुओं की हेल्थ भी अच्छी रहेगी। तो अपने फीड डीलर को बोलिए कि आपको उड़द की चूरी दे। उड़द की चूरी आपके पशुओं के लिए बहुत ही फायदेमंद है और आपको सस्ती भी मिलेगी। कोई भी दाल है अगर हम उसको उबाल के खिलाते हैं ना तो उसके पौष्टिक जो गुण हैं वो बढ़ जाते हैं। तो आप इसको उबाल के खिलाएं तो दी बेस्ट है, नहीं तो आप इसको सूखा भी खिला सकते हैं, पानी में भिगो के भी खिला सकते हैं। आपको एक बात का ध्यान रखना है, उड़द बहुत ही पौष्टिक ताकतवर औषधि है। तो कई बार उड़द आपके पशुओं को डाइजेस्ट नहीं होता, तो अगर आपके पशुओं को भी लीवर में कमजोरी है या पाचन शक्ति कम है तो आपको क्या करना है, उड़द को खिलाते समय आप अपने पशुओं को आधा चम्मच भर सूखी अदरक सूंठ खिला दो साथ में। सूंठ खिलाने से क्या होगा कि आपके पशुओं का डाइजेस्ट सिस्टम अच्छा हो जाएगा, तो वो आपका पशु उड़द को अच्छे से डाइजेस्ट कर लेगा। और कम से कम बीस परसेंट आपका पशु अगर 12 किलो दूध दे रहा है तो 15 किलो दूध देगा, 15 किलो दूध दे रहा है तो 17-18 किलो दूध आराम से हो जाएगा और आपके पशु को किसी भी तरह का कोई नुकसान नहीं है। वीडियो आपको अच्छी लगी तो ज़्यादा से ज़्यादा share kijiye ताकि हर किसान भाई को पता चले कि वेस्ट जो मटेरियल है, जो इंसानों के खाने के लायक नहीं है, वो पशुओं के लिए वरदान है। तो इसका आप उपयोग कीजिए, आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। धन्यवाद।